Hello dear students, welcome to the Navdeep sir physics class. तो देखो, अपने चल रहा था नाभिकीय भौतिकी का चैप्टर और राजस्थान बोर्ड में ये चैप्टर नंबर 15 और सीबीएसई बोर्ड में ये चैप्टर नंबर 13 है आपका। और आज अपने इसका पार्ट नंबर 12 करने जा रहे हैं। और इसके जो आज के टॉपिक अपने discuss करेंगे, एक तो नाभिकीय विखंडन और एक नाभिकीय विखंडन का द्रव बूंद मॉडल, या इसको द्रव बूंद प्रतिरूप भी लिखा हुआ है बुक में, तो मॉडल और प्रतिरूप एक ही बात है। तो ये दोनों टॉपिक discuss करेंगे और ये दोनों टॉपिक जिसके अंदर अंतर्गत आते हैं वो टॉपिक है आपका नाभिकीय अभिक्रियाएं, ठीक है ना। तो अभिक्रिया और नाभिकीय विखंडन इसके बारे में आज अपने डिटेल से पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो देखिए, नाभिकीय अभिक्रिया टॉपिक शुरू करने से पहले एक छोटा सा टॉपिक आपकी बुक में दिया हुआ है नाभिकीय ऊर्जा के बारे में, ठीक है। तो नाभिकीय ऊर्जा क्या होती है अपने उसके बारे में पढ़ते हैं पहले। तो देखो, नाभिकीय अभिक्रियाओं के फलस्वरूप हमें ऊर्जा प्राप्त होती है और इन अभिक्रियाओं से मिलने वाली ऊर्जा को अपने क्या बोल देते हैं, नाभिकीय ऊर्जा बोल देते हैं, ठीक है। जब नाभिकीय अभिक्रिया होती है तो उसमें अपने को क्या मिलती है, ऊर्जा मिलती है और उच्च ऊर्जा मिलती है। कैसी हाई एनर्जी अपने को इस अभिक्रिया में मिलती है, तो इस उच्च ऊर्जा को अपने क्या बोल देते हैं, नाभिकीय ऊर्जा बोल देते हैं। इसके बहुत सारे उपयोग भी हैं कि जैसे आजकल जो जितना भी विद्युत का उत्पादन हो रहा है वो इसी नाभिकीय ऊर्जा के कारण हो रहा है। ज़्यादातर जो उत्पादन हो रहा है वो नाभिकीय ऊर्जा के कारण हो रहा है, ठीक है। तो अतः आपको सिंपल सी डेफिनेशन इसकी याद रखनी है भी नाभिकीय अभिक्रियाओं के फलस्वरूप जो ऊर्जा मिलती है उसको अपने क्या बोल देते हैं, नाभिकीय ऊर्जा। जैसे कि आप रासायनिक अभिक्रियाओं में पढ़ते हो कि ऊष्मा शोषी और ऊष्मा क्षेपी दो प्रकार की अभिक्रियाएं होती हैं। तो ऊष्मा शोषी में तो ऊष्मा का अवशोषण होता है, उसको ऊर्जा चाहिए होती है, और ऊष्मा क्षेपी में क्या होता है, ऊर्जा का उत्सर्जन होता है, यानी ऊष्मा का उत्सर्जन, ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है तो ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। तो वैसी अभिक्रियाएं इसमें होती हैं, लेकिन इसमें दोनों ही अभिक्रियाएं दो टाइप दो टाइप की अभिक्रियाएं आएंगी, दोनों में ही ऊर्जा का उत्सर्जन होता है, अपने को ऊर्जा बाहर मिलेगी इसमें, ठीक है ना। तो अब नेक्स्ट देखो, नाभिकीय ऊर्जा उत्पन्न होने का कारण क्या होता है। तो कारण आप पहले दो बार पढ़ चुके हो वैसे तो ये, ठीक है ना, बिल्कुल वैसा ही कारण है, डायरेक्ट नहीं है, इनडायरेक्टली आप पढ़ चुके हो। देखो क्या कारण होता है कि नाभिकीय अभिक्रियाओं में ऊर्जा क्यों उत्पन्न होती है। तो देखो क्या है कारण इसका कि नाभिकीय अभिक्रिया में क्रियाकारकों का द्रव्यमान उत्पादों के द्रव्यमान के समान नहीं प्राप्त होता है तथा उत्पादों का जो द्रव्यमान होता है वो क्रियाकारक की तुलना में कम होता है, ठीक है ना। कि जो आपके उत्पाद बनेंगे, मान लो कोई अभिक्रिया हुई, इधर आप क्या लिखते हो, लेफ्ट हैंड साइड में क्रियाकारक लिखते हो और राइट हैंड साइड में उत्पाद लिखते हो। तो जब ये क्रियाकारक से उत्पाद बनेंगे अभिक्रिया करके, तो ये जो उत्पाद है ना, इनका द्रव्यमान क्या होता है, इससे कम प्राप्त होता है। तो अब होता तो क्या है, मैंने आपको बताया था कि नाभिकीय जितनी भी नाभिक के अंदर घटनाएं होंगी उन सब में ऊर्जा संरक्षण, द्रव्यमान संरक्षण, आवेश संरक्षण सारे नियम लगेंगे।
तो यहाँ पे अगर मान लो द्रव्यमान उत्पादों का क्रियाकारक के समान नहीं आ रहा, कम आ रहा है, तो मतलब वो द्रव्यमान गया कहाँ पे? तो आपको पहले भी बता चुका हूँ कि वो द्रव्यमान जाता कहाँ पे है, ऊर्जा के रूप में यहाँ पे निकल जाता है। इस ऊर्जा को अपने नाभिकीय ऊर्जा कह देते हैं। अब देखो, पहले अपने पढ़ी थी बंधन ऊर्जा, वो एक ही नाभिक के लिए पढ़ी थी, ठीक है। फिर आपके पास क्या आई थी, जो प्रीवियस अपने वीडियो प्रीवियस वीडियो में अपने टॉपिक देखा था, प्रीवियस वीडियो में अपने देखा था विघटन ऊर्जा, जिसको क्यू से लिखा था। तो वो विघटन ऊर्जा भी किस में मिलती है अपने को, जब अल्फा बीटा और गामा क्या होते हैं निकलती हैं, अल्फा क्षय बीटा क्षय या गामा क्षय की क्रिया होती है, तो उसमें भी क्या होता है, जो उत्पादों का द्रव्यमान है वो क्रियाकारक से कम होता था, तो वहाँ विघटन ऊर्जा बोला इसको, क्योंकि नाभिक टूटता है। अब यहाँ पे क्या है कि अब नाभिक में जो टूटेगा तो यहाँ से अपने को जो ऊर्जा मिलेगी तो उसको अपने नाभिकीय ऊर्जा बोलेंगे। विघटन ऊर्जा वहाँ पे बोला था, तो विघटन ऊर्जा और नाभिकीय ऊर्जा सेम ही चीज़ है एक हिसाब से, नाम ही इनके चेंज किए हुए हैं बस। वो अल्फा बीटा गामा क्षय में उसका नाम विघटन ऊर्जा पड़ गया और यहाँ पे इसको नाभिकीय ऊर्जा कह देंगे, ठीक है। तो आपको पता लग गया अभी क्या होता है कि क्रियाकारकों का द्रव्यमान उत्पादों के द्रव्यमान से क्या होता है, ज़्यादा होता है, तो वो जो द्रव्यमान में कमी आती है वो द्रव्यमान कहाँ चला जाता है, ऊर्जा के रूप में चेंज हो जाता है, ठीक है। और यह द्रव्यमान में यही कमी क्या होती है, ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है, और यह ऊर्जा मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की कोटि की होती है। जब आप पढ़ते हो कि इलेक्ट्रॉन जब क्या करते हैं, आप क्या करते हो, इलेक्ट्रॉन उच्च कक्षा से निम्न कक्षा में आते हैं, तो यहाँ पे जो ऊर्जा का उत्सर्जन करते हैं इलेक्ट्रॉन करते हैं ना, तो ये ऊर्जा तो होती है ओनली इलेक्ट्रॉन वोल्ट की कोटि में। आपने बोर कक्षा के लिए पढ़ा था माइनस तेरह पॉइंट छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये ऊर्जा थी, ठीक है ना। तो ये वाली ऊर्जा जाती है इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, लेकिन जो आपकी नाभिकीय ऊर्जा होती है ये हमेशा मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, मतलब 10 की पावर 6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की कोटि की होती है, इसके आसपास ही आएगी जो ऊर्जा आएगी 10 की पावर 6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की। अब नेक्स्ट देखो फर्क क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट और मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा कितनी की होती है। अब एक उदाहरण के द्वारा इसको बुक में समझाया हुआ है, वही उदाहरण मैं यहाँ पे ले रहा हूँ कि अगर अपने एक किलोग्राम कोयला ले लें, ठीक है, तो कोयले को अपने को क्या करना पड़ता है, जलाना पड़ता है। कोयले के दहन से, यानी कोयले को जलाने पर अपने को जो ऊर्जा मिलती है उस ऊर्जा से आप क्या कर सकते हो, वो ऊर्जा आपकी इलेक्ट्रॉन वोल्ट की कोटि की होती है। किसी किसकी होती है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट की कोटि की होती है ये वाली जो ऊर्जा होती है कोयले के दहन से जो अपने को मिलती है। और इससे आप अगर क्या करो कि एक किलोग्राम कोयला ले लो और जला लो, उससे जितनी ऊर्जा अपने को मिलेगी उस सारी ऊर्जा को आप क्या करो, विद्युत ऊर्जा में चेंज कर दो किसी ना किसी तरीके से। मतलब ऊष्मा ऊर्जा मिलेगी कोयले को जलाने से, कोई तरीका लगा के क्या करो उसको विद्युत ऊर्जा के रूप में चेंज कर दो। तो जब आप विद्युत ऊर्जा के रूप में चेंज करोगे तो कितनी ऊर्जा होगी कि वो 100 वाट का एक बल्ब है ना, उसको 8 घंटे तक जला के रख लेगी, इतनी ऊर्जा अपने को मिल जाती है एक किलोग्राम कोयले के दहन से, ठीक है।
तो अब ये तो क्या है कि तभी तो क्या होता है कि आपने सुना होगा कि जो थर्मल पावर प्लांट होते हैं वहाँ क्या होता है, कोयले की ट्रेनें जाती हैं भर भर के, तभी अपने को क्या मिलती है, विद्युत ऊर्जा मिलती है। तो अब इतने एक किलो कोयले से सिर्फ 100 वाट का बल्ब आठ घंटे जलता है। अब यही चीज़ अगर आपको नाभिकीय नहीं, नाभिकीय भौतिकी में बताऊं तो देखो नीचे लिखा हुआ है एक किलोग्राम यूरेनियम से यह बल्ब तीन गुणा दस की पावर चार सालों, मतलब कितने साल हो गए, तीस हजार साल तक जलाया जा सकता है। मतलब आप क्या करो, एक किलोग्राम यूरेनियम से जितनी ऊर्जा मुक्त होती है उस सारी ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में चेंज कर दो, ठीक है ना। तो वो विद्युत ऊर्जा कितनी होगी कि उससे आप जो सौ वाट का बल्ब आपने ऊपर जलाया था वो कितने सालों तक जल सकता है, तीस हजार साल तक जल सकता है। तो इतना फर्क होता है इलेक्ट्रॉन वोल्ट और मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा में। ये वाली ऊर्जा तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की कोटि की और ये वाली ऊर्जा मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की कोटि की होती है, ठीक है। तो क्या है कि एक से तो आठ घंटे बल्ब जलता है और एक से तीस हजार साल बल्ब जल सकता है। तो आजकल क्या है कि अपने ज़्यादातर जो आजकल क्या है नाभिकीय पावर प्लांट लगाए हुए हैं, न्यूक्लियर पावर प्लांट्स, वहाँ पे क्या होता है कि ये जो अपने नाभिकीय रेडियो एक्टिव तत्व होते हैं इनकी सहायता से अपने विद्युत ऊर्जा प्राप्त करते हैं, ठीक है। और बहुत ही कम तत्व से अपने को बहुत ही ज़्यादा ऊर्जा वहाँ पे मिलती है। तो अब नेक्स्ट देखो क्या है कि जो अपने टॉपिक आज का मेन टॉपिक है कि नाभिकीय अभिक्रिया। तो नाभिकीय अभिक्रिया क्या होती है, दो प्रकार की होती है। ऊपर आपने पढ़ा है नाभिकीय ऊर्जा के बारे में, वो एक थोड़ी सी इंट्रोडक्शन थी, ठीक है ना। अब ये है अभिक्रिया, मेन टॉपिक आपका यहाँ से स्टार्ट होता है और लास्ट दो टॉपिक हैं, एक नाभिकीय विखंडन और एक नाभिकीय संलयन। ये अभिक्रियाओं के टाइप हैं दोनों, नाभिकीय विखंडन और लास्ट टॉपिक अपने इस चैप्टर का होगा नाभिकीय संलयन। तो अब आज की वीडियो में अपने नाभिकीय विखंडन के बारे में पढ़ेंगे। तो नाभिकीय विखंडन क्या है, एक नाभिकीय अभिक्रिया का प्रकार है। तो विखंडन मतलब खंडन हो जाना, मतलब क्या होना, टूट जाना, ठीक है। तो नाभिकीय विखंडन, इसको NUCLEAR FISSION बोल देते हैं। तो क्या होती है नाभिकीय विखंडन, तो किसी भारी नाभिक के दो या दो से हल्के अधिक हल्के नाभिकों में टूटने की प्रक्रिया को ही क्या बोल देते हैं, अपने नाभिकीय विखंडन बोल देते हैं, ठीक है। कि कोई भारी नाभिक होगा और वो भारी नाभिक क्या होता है, दो या दो से अधिक हल्के नाभिकों में जब टूट जाता है तो इस अभिक्रिया को अपने क्या बोल देते हैं, नाभिकीय विखंडन बोल देते हैं। ये परिभाषा होगी। अब अगर मैं आपसे पूछूं, ये क्वेश्चन आपको बताया हुआ है मैंने पहले, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि नाभिकीय विखंडन जो होता है वो होता क्यों है, कारण क्या है उसका, ठीक है। तो कारण आपको मैंने पहले बताया हुआ इस चैप्टर के स्टार्टिंग में ही बताया था कारण इसका, कि नाभिक क्या होते हैं, जो भारी नाभिक होते हैं ना, वो भारी नाभिक अस्थायी होते हैं, उनकी प्रति न्यूक्लियन बंधन ऊर्जा का मान क्या होता है, कम होता है।
तो प्रति न्यूक्लियन बंधन ऊर्जा का मन मान कम होने के कारण वो अस्थायी होते हैं और वो क्या होते हैं, स्थायी नाभिकों में टूटते हैं, क्योंकि प्रकृति में हर एक चीज़ स्थायी होना चाहती है। तो स्थायी नाभिकों में टूटते हैं तो स्थायी नाभिक कौन से होते हैं, मध्यवर्ती नाभिक होते हैं। मतलब कि जो बाहरी नाभिक होगा ये क्या हो जाएगा, दो या दो से अधिक हल्के नाभिकों में टूट जाएगा और क्या बन जाएगा, स्थायी बन जाएगा। तो इस प्रक्रिया को ही अपने क्या बोल देते हैं, नाभिकीय विखंडन बोल देते हैं। तो नाभिकीय विखंडन का मैंने यहाँ पे कारण नहीं लिखा हुआ, कारण आप खुद याद कर सकते हो और बताया भी हुआ है मैंने आपको कि नाभिकीय विखंडन का कारण प्रति न्यूक्लियन बंधन ऊर्जा कम होने के कारण बाहरी नाभिक अस्थायी होते हैं और स्थायी नाभिकों में चेंज होने के लिए वो क्या होते हैं, टूट जाते हैं, मध्यवर्ती नाभिकों में चेंज हो जाते हैं। अब नाभिकीय विखंडन की खोज के बारे में आता है। तो नाभिकीय विखंडन की जो खोज है वो सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनतालीस में ऑटो हान और स्ट्रासमान, दो साइंटिस्ट थे, ऑटो हान और स्ट्रासमैन दो नाम के साइंटिस्ट थे, इन्होंने की थी। और उन्होंने क्या किया, यूरेनियम लिया। यूरेनियम का कौन सा, बानवे यू दो सौ पैंतीस। देखो यूरेनियम के क्या होते हैं, दो आपके इसको बोलेंगे यूरेनियम के समस्थानिक। समस्थानिक यही होते हैं जिनका क्या होता है, जेड का मान सेम होता है और क्या होता है, ए का मान अलग अलग। तो यूरेनियम का एक तो बानवे यू दो सौ पैंतीस होता है समस्थानिक और एक होता है बानवे यू दो सौ अड़तीस, ठीक है। प्रकृति में ज़्यादा ये पाया जाता है, लगभग 99% क्या होता है, यूरेनियम 238 पाया जाता है। और जो यूरेनियम 235 होता है वो लगभग एक परसेंट के करीब ही पाया जाता है। लेकिन क्या है कि ये वाला जो यूरेनियम है, है ना, यूरेनियम 235, इस पे क्या है कि ये टूट जल्दी जाता है, मतलब विखंडन जल्दी हो जाता है और बहुत ही जल्दी ऊर्जा मिल जाती है। लेकिन ये वाला जो यूरेनियम है ना, ये जल्दी टूटता नहीं है, ठीक है ना। तो ये वाला यूरेनियम क्या है, टूट जल्दी जाता है। तो उन्होंने क्या किया कि यूरेनियम का समस्थानिक ले लिया बानवे यू दो सौ पैंतीस, मतलब वो यूरेनियम लिया जिसका परमाणु भार कितना हो, 235 हो, और उसके नाभिक पर क्या किया, तापीय न्यूट्रॉन की बमबारी की। अब तापीय न्यूट्रॉन क्या होते हैं, अभी नीचे इसके जस्ट नीचे मैंने तापीय न्यूट्रॉन के बारे में बताया हुआ है, इसको होल्ड रखो आप अभी। तो तापीय न्यूट्रॉन की क्या की, बमबारी की, मतलब इसकी आप ऐसे कह सकते हो भी अभिक्रिया कराई न्यूट्रॉन के साथ या इस पे उसने न्यूट्रॉन डाले, ठीक है ना। अब आप कहोगे भी सर न्यूट्रॉन तो फ्री होते नहीं हैं, ये तो किस में होते हैं, नाभिक में होते हैं, ठीक है ना। तो ये समस्या होगी भी न्यूट्रॉन कैसे डाल सकते हैं। तो आपको क्या है कि आपको मैंने बताया था कि जब भी नाभिकीय अभिक्रियाएं होती हैं इसमें न्यूट्रॉन प्रोटॉन फ्री हो जाते हैं बीच में, लेकिन वो आप ऐसे नहीं भी अलग निकाल लो उनको, उन्हीं प्रोटॉन न्यूट्रॉन को आप यूज कर सकते हो आगे।
नाभिकीय अभिक्रियाओं के दौरान ही क्या होते हैं, ये फ्री हो सकते हैं। तो नाभिकीय अभिक्रियाओं से उन्होंने क्या किए, ये वाले जो न्यूट्रॉन है ये प्राप्त किए थे, ठीक है ना। तो क्या है कि इनकी बमबारी की तो उन्होंने पाया कि यूरेनियम का जो नाभिक होता है वो दो हल्के नाभिकों, एक तो बेरियम और दूसरा क्या है क्रिप्टॉन, दोनों के परमाणु क्रमांक मैंने लिखे हुए हैं, बेरियम का है छप्पन और क्रिप्टॉन का है छत्तीस। तो इसमें क्या होता है, ये वाला जो होता है टूट जाता है नाभिक, मतलब यूरेनियम क्या होता है दो तत्वों में बंट जाता है, एक तो बेरियम में और दूसरा कौन सा आ गया क्रिप्टॉन, दो तत्वों में टूट जाता है। कब टूटता है, जब आप इस पे न्यूट्रॉन डालते हो, तापीय न्यूट्रॉन, और साथ में ही अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा मुक्त होती है और यह अभिक्रिया निम्न प्रकार दर्शाई जाती है। ये उन्होंने प्रयोग किया था ऑटो और स्ट्रासमैन ने कि यूरेनियम लिया और उसकी अभिक्रिया एक न्यूट्रॉन से करवाई, तापीय न्यूट्रॉन से। तो उनको क्या मिला, एक तो मिला छप्पन बेरियम एक सौ इकतालीस, दूसरा मिला छत्तीस के आर बानवे और तीन न्यूट्रॉन यहाँ से मिल गए। अब जो आप सोच रहे थे ना भी न्यूट्रॉन निकलते कैसे हैं, देखो एक न्यूट्रॉन से अभिक्रिया कराई और मिले कितने उनको, तीन न्यूट्रॉन मिल गए यहाँ पे। अब न्यूट्रॉन ऐसे नहीं भी आप कह सकते हो भी सर न्यूट्रॉन तो अलग हो ही नहीं सकते, नाभिकीय अभिक्रियाओं में न्यूट्रॉन फ्री हो सकते हैं, ये पॉसिबल है। तीन न्यूट्रॉन उनको यहाँ पे मिले और साथ में ऊर्जा मिली, और ऊर्जा मिली कितनी, 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा मिली, जो कि ऊर्जा की बहुत बड़ी मात्रा है, ठीक है ना। तो ये उन्होंने अपने प्रयोग द्वारा देखा और इस अभिक्रिया को उन्होंने नाम दिया नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया। और सबसे यानी मोस्ट इंपॉर्टेंट और सबसे ज़्यादा एग्जाम्पल इसका ही दिया जाता है नाभिकीय विखंडन में, ठीक है, क्योंकि इसका विखंडन प्रायोगिक रूप से अपने देख सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा एग्जाम्पल जो होता है वो इसी का दिया जाता है यूरेनियम का, और यही पढ़ेंगे अपने, ठीक है ना, यही आपकी बुक में दिया हुआ है। अब नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट चीज़ आती है तापीय न्यूट्रॉन, या इन न्यूट्रॉन का दूसरा नाम है मंदगामी न्यूट्रॉन। मंदगामी न्यूट्रॉन तो ये होते क्या हैं, वे न्यूट्रॉन जिनकी ऊर्जा बहुत कम होती है, ऊर्जा कम होती है और ये किसी नाभिक पर आपतित करवाने से नाभिक में आसानी से प्रवेश कर जाते हैं। अब कोई आपका नाभिक है, मान लो ये नाभिक पर कौन सा आवेश होता है, प्लस आवेश होता है। तो अब आप क्या करो कि ये वाला न्यूट्रॉन है, कोई तापीय न्यूट्रॉन है, इसकी ऊर्जा बहुत कम है, तो इसको आप क्या करो, इस नाभिक में प्रवेश करवा सकते हो, इसका कोई विरोध करने वाला नहीं होगा। क्यों नहीं होगा कि अगर मान लो इस न्यूट्रॉन की जगह मैं यही कह दूं भी प्रोटॉन को अंदर भेज रहे हैं, तो प्रोटॉन को अंदर भेजना बहुत ही मुश्किल होगा, क्योंकि अंदर पहले से प्लस चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, तो प्रोटॉन को ये वाला प्लस चार्ज प्रतिकर्षित करेगा, लेकिन न्यूट्रॉन पे तो कोई चार्ज ही नहीं होता। न्यूट्रॉन तो क्या होता है, अनचार्ज होता है। तो नाभिक में आप इसको प्रवेश करा सकते हो आसानी से, और नाभिक में ये प्रवेश करके क्या करता है, हलचल मचा देता है, ठीक है ना, और ये नाभिक क्या होता है, टूट जाता है। अभी जो नेक्स्ट टॉपिक है ना, द्रव बूंद प्रतिरूप या द्रव बूंद मॉडल वाला, उसमें अपने ये चीज़ पढ़ेंगे कि नाभिकीय विखंडन कैसे होता है।
क्यों होता है वो तो आपको बता दिया। अभी नाभिक क्या होना चाहते हैं, स्थायी होना चाहते हैं। अब कैसे होता है वो अपने पढ़ेंगे द्रव बूंद प्रतिरूप में। तो अब आपने क्या किया कि ये वाले मंदगामी न्यूट्रॉन जो होंगे, न्यूट्रॉन होते हैं, और ये न्यूट्रॉन नाभिकीय अभिक्रियाओं से ही प्राप्त किए जाते हैं, वे अन्य नाभिकीय अभिक्रियाओं को चलाने में काम आते हैं। मतलब किसी न किसी अभिक्रिया करवा के उनसे जो न्यूट्रॉन मिलेंगे, ये वाले न्यूट्रॉन ही अपने निकाल लेंगे और इन न्यूट्रॉनों को किसी और अभिक्रिया में यूज कर लेंगे। ठीक है, तो इनको अपने तापीय न्यूट्रॉन या मंदगामी न्यूट्रॉन कह देते हैं। और ये क्या होते हैं, नाभिक पर आसानी से प्रवेश कर जाते हैं और विखंडन अभिक्रिया में सामान्यतः इनका यूज किया जाता है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्या है पॉइंट कि ऊपर दी गई नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया में प्राप्त तीन न्यूट्रॉन तीव्रगामी न्यूट्रॉन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? उन जो तीन न्यूट्रॉन, जो इधर वाला न्यूट्रॉन था इसको तो मंदगामी न्यूट्रॉन बोला क्योंकि इसकी ऊर्जा कम होती है। ठीक है ना, इसकी ऊर्जा लगभग इलेक्ट्रॉन वोल्ट की कोटि की होती है। आपकी बुक में दिया भी हुआ है, ये देखो आपको दिखा देता हूँ मैं यहाँ पे कि जो इसमें टॉपिक है आपका नाभिकीय विखंडन निकालते हैं इसमें। तो इसमें क्या होता है कि ये वाली ऊर्जा देखो दी हुई है, ये ऊर्जा दे दी यहाँ पे कि जो आपके क्या है मंदगामी न्यूट्रॉन होते हैं या तापीय न्यूट्रॉन, उनकी ऊर्जा लगभग इतनी होती है पॉइंट जीरो फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट के करीब। तो ये बहुत ही कम ऊर्जा है। लेकिन यहाँ पे देखो आपको जो दिया हुआ है कि जो आपके तीव्रगामी न्यूट्रॉन आते हैं, सॉरी तीव्रगामी क्या आते हैं, न्यूट्रॉन आते हैं, तो उनकी ऊर्जा कितनी होती है। ठीक है, उनकी ऊर्जा यहाँ पे देखो दिया हुआ है आपके, आपकी बुक में ही ये रहा कि इनकी ऊर्जा लगभग दो मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के करीब होती है। इसकी तो आई पॉइंट जीरो फोर और इसकी कितनी आ गई, लगभग दो मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के करीब ऊर्जा आ गई। ठीक है, तो तीव्रगामी और मंदगामी न्यूट्रॉन आपको पता लग गए होंगे क्या होंगे। मंदगामी न्यूट्रॉन तो किसी पहले अभिक्रिया से क्या होते हैं, प्राप्त होते हैं, और तीव्रगामी क्या होते हैं, जो यूरेनियम वाली अभिक्रिया है इससे प्राप्त होते हैं। अब इनको अपने मंदगामी बना सकते हैं, जो तीव्रगामी होते हैं ना इनको मंदगामी बना सकते हैं। वो आगे आपके नाभिकीय रिएक्टर वाला टॉपिक आएगा, उसमें पढ़ेंगे कि कैसे बनाते हैं इनको मंदगामी। इनको मंदगामी या जो आपके तापीय न्यूट्रॉन है उसमें चेंज कर सकते हैं, ये जो तीन निकले हैं। अब नेक्स्ट देखो क्या होता है कि नाभिकीय विखंडन में प्राप्त, ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है इसमें कि नाभिकीय विखंडन में प्राप्त नाभिकों की जो द्रव्यमान संख्या होती है वो ठीक बराबर नहीं होती। जैसे आपने अभी पढ़ा है ऊपर कि एक की जो द्रव्यमान संख्या है वो कितनी आई, छप्पन बी ए एक सौ इकतालीस, बेरियम की तो आई एक सौ इकतालीस, और जो क्रिप्टॉन है उसकी आई लगभग कितनी, नाइन्टी टू, बानवे आई। तो क्या होता है, दोनों जो नाभिक अपने को मिलते हैं इनकी द्रव्यमान संख्या सेम नहीं होती। तो क्या होता है, चित्रानुसार यूरेनियम के विखंडन से लगभग 20 से अधिक तत्व और 100 से अधिक समस्थानिक प्राप्त होते हैं, परंतु सबसे ज़्यादा प्रायिकता बेरियम और क्रिप्टॉन की पाई जाती है। मतलब अपने को जब आप क्या करवाओगे, ये वाली अभिक्रिया करवाओगे ना, तो इस अभिक्रिया में अपने को लगभग 20 तत्व मिलेंगे।
देखो कितनी ज़बरदस्त चीज़ है कि एक ही अभिक्रिया से अपने को लगभग 20 तत्व और 20 तत्वों के आगे समस्थानिक अगर अपने पढ़ें भी अलग अलग द्रव्यमान संख्या वाले, तो वो टोटल मिला के 100 हो जाते हैं। तो इतने सारे अपने को एलिमेंट मिलते हैं, इसमें तत्व मिलते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा यानी 99% जो इस मात्रा होती है वो इसमें बेरियम और क्रिप्टॉन की पाई जाती है। तो तभी ये क्या है कि ये वाले तो क्या है, ये ग्राफ अपने को ये दर्शा रहा है कि द्रव्यमान संख्या, इधर तो द्रव्यमान संख्या ली हुई है इस अक्ष पे और इस अक्ष पे अपने उत्पाद लिया हुआ है। तो उत्पाद की जो सबसे ज़्यादा मात्रा वो यहाँ 92 नंबर पे तो क्रिप्टॉन और 141 नंबर पे बेरियम मिलता है। हालांकि ये वाले उत्पाद भी मिलते हैं, अभी ये वाला उत्पाद कुछ कुछ भी हो सकता है, इसकी द्रव्यमान संख्या इतनी होगी, एक उत्पाद ये वाला भी हो सकता है, इसकी उत्पाद सारे ही मिलेंगे यहाँ से लेके और यहाँ तक अलग अलग सारे उत्पाद इसमें मिलेंगे। लेकिन क्या है कि इनकी मात्रा कम होगी इन उत्पादों की। मान लो इस उत्पाद की मात्रा है वो कितनी आ रही है, इतनी आ रही है, लेकिन क्रिप्टॉन की क्या आ रही है, इतनी मात्रा आ रही है, तो ये इसकी ज़्यादा है। तो सबसे ज़्यादा मात्रा में अपने को बेरियम और क्रिप्टॉन मिलेगा। अब आपकी बुक में देखो दिया भी हुआ है इसको कि कौन कौन से उत्पाद बनते हैं इसमें, कि ये देखो आपको अभिक्रिया में दिखा देता हूँ इसकी, ये वाली अभिक्रिया दी हुई है, ठीक है ना। ये अभिक्रिया यहाँ पे दी हुई है कि बानवे यू दो सौ पैंतीस जब एक न्यूट्रॉन से मिलता है तो देखो बेरियम और क्रिप्टॉन चलो ये तो बनते ही हैं, लेकिन इसकी एक सौ चौवालीस और इसकी नब्बे और दो न्यूट्रॉन निकलते हैं। फिर ये उत्पाद भी बनते हैं इस अभिक्रिया में, ये भी बन जाते हैं, ये भी बन जाते हैं, ये आगे से आगे विघटित होके बनते रहते हैं। अभी पहले बेरियम ये वाला बना, फिर उससे आगे ये बना जिनॉन, फिर उससे आगे ये, फिर उससे आगे ये, ऐसे चलती रहती है, ये लंबी अभिक्रिया चलती रहती है। तो बहुत सारे उत्पाद बनते हैं, लेकिन ऊपर वाले जितने भी उत्पाद हैं इन सब की क्या होती है, मात्रा बहुत ही कम होती है इन सब की। लेकिन जो आपका क्या है छप्पन बी ए एक सौ इकतालीस अपने को मिलता है, एक तो छप्पन बेरियम कितना एक सौ इकतालीस, एक तो ये, और छत्तीस के आर बानवे क्रिप्टॉन छत्तीस बानवे, छत्तीस के आर बानवे, इन दोनों की मात्रा क्या होती है, हाईएस्ट अपने को मिलती है इस अभिक्रिया में। तो तभी अपने इस अभिक्रिया को जो अब मैंने आपको लिखवाया हुआ है नोट्स में उस प्रकार से लिखते हैं, ठीक है। तो ऐसे तो क्या है कि यह अभिक्रिया बहुत लंबी चौड़ी हो जाएगी, लेकिन अपने मेन उत्पाद रखते हैं अभिक्रिया में जो इसको दिखाते हैं, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखो, ये समझ आ गया होगा आपको कि सबसे ज़्यादा ये वाले उत्पाद बनते हैं। अब एक उदाहरण दिया हुआ है, उस उदाहरण के थ्रू अपने समझते हैं कि जो अपने ऊपर नाभिकीय अभिक्रिया में नाभिकीय ऊर्जा जो मुक्त होती है उसको कैसे निकालना है, ठीक है ना। निकालने का तरीका आपने पढ़ा हुआ है, लेकिन यहाँ पे क्या है कि थोड़ी सी लैंग्वेज चेंज हो जाती है कि अभी ऊपर आपको ये वाली अभिक्रिया करवाई है और इसमें मैंने ये बताया कि इसमें लगभग 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा निकलती है। तो ये ऊर्जा अपने को कैलकुलेट करनी है। तो ये एग्जाम्पल मैंने लिया हुआ और सीबीएसई बोर्ड में ये एग्जाम्पल आया भी हुआ है और आपकी पुरानी बुक में भी ये एग्जाम्पल दिया हुआ है।
ठीक है कि बानवे यू दो सौ पैंतीस के लिए विखंडन में प्राप्त ऊर्जा का मान आपको निकालना है और आपको दिया हुआ है कि बानवे यू दो सौ पैंतीस का द्रव्यमान इतने ए एम यू है। ये पुरानी बुक में ए एम यू चलता था तभी मैंने ए एम यू लिख दिया और आजकल इसको यू के द्वारा लिखते हैं, ठीक है ना। तो यू भी इसका ही सिंबल होता है और ए एम यू भी इसका, ए एम यू पुराना और यू नया है। आपको न्यूट्रॉन का द्रव्यमान दिया हुआ है, बेरियम का द्रव्यमान दिया हुआ है, क्रिप्टॉन का द्रव्यमान दिया हुआ है ए एम यू में, और लास्ट में दिया हुआ है कि एक ए एम यू नौ सौ इकतीस मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट बटा सी स्क्वायर के इक्वल होता है। तो आपको क्या है कि अभिक्रिया वही यूरेनियम वाली कि इस अभिक्रिया में आपको क्या निकालना है, विखंडन ऊर्जा निकालनी है, जो ये वाली ऊर्जा लिखी हुई है इसका मान निकालना है। तो आप क्या करोगे, आपको पता है कि ये ऊर्जा बनती कहाँ से है कि ये वाले जो क्रियाकारक है ना, इनका द्रव्यमान इन उत्पादों के द्रव्यमान से क्या होता है ज़्यादा। तो अपने पहले क्रियाकारकों का द्रव्यमान निकालेंगे, फिर उत्पादों का, फिर दोनों को घटा देंगे और द्रव्य ऊर्जा निकालने के लिए क्या करेंगे, एम सी स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगा देंगे। तो वही चीज़ यहाँ पे है। देखो नेक्स्ट क्या किया हुआ है कि विखंडन से पूर्व द्रव्यमान क्या है कि इसको एम वन मान लेता हूँ मैं विखंडन से पूर्व द्रव्यमान को, और इसको अपने लिखते हैं कि बानवे यू दो सौ पैंतीस का द्रव्यमान और प्लस न्यूट्रॉन का द्रव्यमान, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड में तो दो ही चीज़ें थी, एक बानवे यू दो सौ पैंतीस और एक न्यूट्रॉन, तो इनका द्रव्यमान ये आ गया, दोनों को जोड़ दिया तो ये आ गया अपने पास दो सौ छत्तीस पॉइंट जीरो पाँच दो छः ए एम यू. अब विखंडन के बाद द्रव्यमान किस किस का होगा, बेरियम का, क्रिप्टॉन का और तीन न्यूट्रॉन का। तो जब अपने इसको जोड़ते हैं अपने द्रव्यमान के, इन तीनों के द्रव्यमान को, तो वो अपने पास देखो आ जाता है दो सौ पैंतीस पॉइंट आठ तीन सात तीन ए एम यू, ये आ गया। तो द्रव्यमान देखो कम आ रहा है, जो अपने ऊपर चीज़ पड़ी थी ना वो अपने एक्सपेरिमेंटली देख भी ली, इसको एग्जाम्पल में देख भी लिया कि द्रव्यमान क्या आ रहा है, क्रियाकारकों से उत्पादों का कम आ रहा है। तो द्रव्यमान में जो कमी दिखाएंगे अपने वो किससे दिखाएंगे, M one minus M two से दिखाएंगे। तो M one minus M two अपने क्या कर देंगे, माइनस एम टू क्या है, विखंडन के बाद का द्रव्यमान। तो अपने पास ये आ जाएगा द्रव्यमान में कमी या द्रव्यमान क्षति कह दोगे इसको आप, ठीक है। अब इस द्रव्यमान को अपने क्या करना, ऊर्जा में चेंज करना हो तो इसको सी स्क्वायर से वैसे तो गुणा करना चाहिए, लेकिन आपको पता है कि ए एम यू में द्रव्यमान हो तो उसको नौ सौ इकतीस से डायरेक्ट गुणा कर दो, उतने मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट आंसर आ जाएगा। तो नौ सौ इकतीस को जब आप पॉइंट दो एक पाँच तीन से गुणा करोगे तो लगभग आपके पास दो सौ मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या आ जाएगा, ऊर्जा का मान आ जाएगा, ठीक है। तो ये था अपना जो टॉपिक है नाभिकीय विखंडन का। अब नाभिकीय विखंडन में दूसरा टॉपिक आता है नाभिकीय विखंडन का द्रव बूंद प्रतिरूप। उससे पहले एक नोट लिखा हुआ है कि परमाणु बम बनाने में भी बानवे यू दो सौ पैंतीस का उपयोग किया जाता है। जो परमाणु बम बनाते हैं ना, उसमें भी क्या होता है, यूरेनियम का प्रयोग होता है। आपके नहीं है परमाणु बम की प्रक्रिया, लेकिन आपको मैं समझा दूंगा एक अलग से कोई पाँच सात मिनट की वीडियो बना के कि परमाणु बम वर्क कैसे करता है, ठीक है ना।
तो वो भी नाभिकीय विखंडन पर आधारित होता है, इसी से बनता है वो। अब नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है द्रव बूंद प्रतिरूप। तो देखो ये जो द्रव बूंद प्रतिरूप है ना, बड़ी क्लासों का टॉपिक है वैसे तो, और बहुत ही लंबा टॉपिक है काफ़ी, यानी आप ऐसे कह लो भी 10-12 पेज का ये टॉपिक होगा, लेकिन आपके ओनली इसकी इंट्रोडक्शन दी हुई है और सिंपल से सिंपल रूप में दिया हुआ है, जिससे आपके क्या आ जाए, आसानी से समझ में आ जाए। तो आपको इतनी चीज़ ही याद रखनी है जितनी आपको बताई हुई है। डिटेल में तो आगे बहुत आ जाएगा, आप कोई कमी नहीं रहेगी डिटेल की, लेकिन आपके जो 12वीं क्लास में आप इसको जितना समझ सकते हो उतना ही दिया हुआ है आपके। तो देखो क्या होता है नाभिकीय विखंडन का द्रव बूंद प्रतिरूप। भी ये जो द्रव बूंद प्रतिरूप है ना, ये अपने को इस चीज़ के बारे में बताता है कि जो नाभिक होता है वो टूटता कैसे है, ठीक है ना। भी नाभिकीय विखंडन की अभिक्रिया कंप्लीट कैसे होती है, नाभिकीय विखंडन कैसे होता है कंप्लीट सारा। तो अब उसके बारे में अपने को पता लगेगा भी नाभिकीय विखंडन कैसे होता है। अगर आपको ये आ जाए तो उसको आप इस द्रव बूंद प्रतिरूप या द्रव बूंद मॉडल से समझा सकते हो। Liquid drop model of nuclear fission कह देंगे इसको। तो देखो क्या है कि नाभिकीय विखंडन को बोर और व्हीलर द्वारा प्रतिपादित द्रव बूंद मॉडल द्वारा समझाया जा सकता है। नाभिकीय विखंडन की अगर आपको व्याख्या करनी हो तो इसके लिए दो साइंटिस्ट थे, एक तो बोर ही था और एक व्हीलर नामक साइंटिस्ट थे, इन्होंने ये मॉडल दिया। और यहाँ हम इसे अत्यंत सरल रूप में समझेंगे क्योंकि आपकी बुक में दिया ही सरल रूप में हुआ है। तो इसके रूप में क्या मानते हैं, देखो द्रव बूंद प्रतिरूप के अनुसार नाभिक को गोलाकार आवेशित बूंद के रूप में माना जाता है। भी नाभिक को अपने ऐसे मानते हैं भी नाभिक क्या है, एक बूंद के आकार का होता है और वो बूंद कैसी है, गोल है, और आवेशित मतलब इस पे कौन सा चार्ज होता है, प्लस चार्ज होता है, आवेशित होता है ये वाली जो बूंद होती है, जैसे पानी की बूंद होती है ना, छोटी बूंद होती है वैसे जो नाभिक होता है आपका, ठीक है ना। तो पानी की बूंद देखो, छोटी जो बूंद होती है वो तो होती है गोल, गोलाकार होती है, लेकिन अगर उसी बूंद का आकार बढ़ जाए थोड़ा सा तो वो चपटी हो जाती है, और चपटी होती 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 क्या हो जाती है, वो बूंद ना रह के कई पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है वो चीज़, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे है कि क्या होता है कि बूंद क्या होती है, नाभिक की गोलाकार आवेशित बूंद होती है जो कि नाभिकीय आकर्षण बल और कूलाम प्रतिकर्षण बल के कारण संतुलन में रहती है। मतलब नाभिक के अंदर क्या होता है, दो प्रकार के बल आपको पता है पाए जाते हैं। एक तो नाभिक का आकर्षण बल जो सारे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को बांध के रखता है, और दूसरा कूलाम प्रतिकर्षण बल भी पाया जाता है प्रोटॉन और प्रोटॉन के बीच में। तो देखो दो बल लग गए यहाँ पे नाभिक के अंदर ही, एक तो लगता है बाहर की तरफ, मतलब क्या करता है जो प्रोटॉन कूलाम प्रतिकर्षण बल है वो तो सबको दूस-, एक दूसरे से दूर ले जाने का प्रयास करता है, सारे प्रोटॉन को दूर धकेलने का प्रयास करेगा प्रतिकर्षण के कारण। लेकिन दूसरा जो बल होता है वो आकर्षण का होता है, वो सारे न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को बांध के रखता है, जिसको अपने नाभिकीय बल बोल देते हैं। तो ये दोनों बल एक दूसरे को बैलेंस करके रखते हैं, तो तभी जो नाभिक होता है वो उसका आकार क्या रहता है, सही रहता है, गोल आकार में वो रहता है।
ठीक है। और इसमें से अगर एक भी बल ऊंचा नीचा हो गया, मतलब कम या ज़्यादा हो गया, तो क्या हो जाएगा, नाभिक की शेप चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो अब देखो कैसे होती है जो नाभिक की जो प्रक्रिया होती है द्रव बूंद प्रतिरूप के अनुसार, कि जब बानवे यू दो सौ पैंतीस यानी यूरेनियम 235 होता है, जैसा भारी नाभिक एक मंद न्यूट्रॉन को अवशोषित करता है, यानी जब एक मंद न्यूट्रॉन क्या आता है इसके पास लाते हैं, तो न्यूट्रॉन की ऊर्जा नाभिक की आंतरिक उत्तेजन ऊर्जा में बदल जाती है। भाई ये जो न्यूट्रॉन होगा इसकी कुछ ऊर्जा होगी और इस ऊर्जा से क्या होएगा, ये जब आपका न्यूट्रॉन इस नाभिक के अंदर चला गया तो अब ऊर्जा ये नाभिक में चली गई, तो ये वाली ऊर्जा अंदर जाके हलचल पैदा कर देती है नाभिक के, और इसको आंतरिक उत्तेजन ऊर्जा बोलते हैं। मतलब इससे नाभिक क्या हो जाता है, उत्तेजित हो जाता है, मतलब उसको एक्स्ट्रा ऊर्जा मिल गई। जैसे आप इलेक्ट्रॉन को मान लो, इलेक्ट्रॉन किसी कक्षा में पड़ा हुआ है तो इसकी ऊर्जा फिक्स है उसमें, अब अगर बाहर से इसको ऊर्जा दे दोगे तो ये क्या करेगा, जंप करेगा, मतलब उत्तेजित अवस्था में चला जाएगा। तो वैसे ही नाभिक होता है कि जब बाहर से इसको न्यूट्रॉन से ऊर्जा मिल जाती है तो ये क्या हो जाता है, आपका जो नाभिक होता है इसमें उत्तेजन ऊर्जा में बदल जाती है, मतलब इसकी ऊर्जा इसकी उत्तेजन ऊर्जा बदल जाती है। अब इस उत्तेजन ऊर्जा के कारण क्या होता है, इस उत्तेजन ऊर्जा के कारण नाभिक कंपन करने लगता है। मतलब जैसे आप न्यूट्रॉन दिया, नाभिक क्या करने लग जाएगा, कंपन करने लग जाएगा, क्योंकि इसकी ऊर्जा अब बढ़ गई है पहले की तुलना में। तो अवशोषण के बाद ये देखो दूसरा पॉइंट, जैसे जैसे मैंने ये पॉइंट लिखे हुए हैं वैसे वैसे यहाँ पॉइंट लगाए हुए हैं डायग्राम में, पाँच पॉइंट हैं और पांचों के डायग्राम बनाए हुए हैं। तो अवशोषण के बाद क्या हो जाएगा, तीव्र इसमें कंपन और स्टार्ट होना, कंपन स्टार्ट हो जाएंगे और इससे इसकी शेप चेंज हो जाएगी, मतलब अंदर से हिलना स्टार्ट हो जाएगा, नाभिक कंपन करने लग जाएगा न्यूट्रॉन को अवशोषित करने के बाद। अब तीसरे के कारण क्या होता है, तीसरे जो पॉइंट है कि इन कंपनों के कारण नाभिक की आकृति डंबल के आकार की हो जाती है। ये डंबलाकार आकृति होती है, डंबलाकार जो आपने जो पीटी करते हैं ना, उस वो डंबल भी उठाते हैं कई बार, ठीक है ना। तो ये डंबलाकार आकृति होती है, या आप जो क्या है कि जो बॉडी बिल्डर होते हैं वो भी डंबल उठाते हैं, डंबल मारते होते हैं, तो वैसी आकृति हो जाती है, मतलब दो साइड तो उभरी हुई और बीच में से ये पिचक जाता है नाभिक जो होता है, ठीक है, ऐसे हो जाता है। तीसरे स्टेप में इसकी आकृति क्या हो जाएगी, इस उत्तेजन कंपन के कारण क्या हो जाएगी, डंबल के आकार की हो जाएगी, ठीक है। ये उन्होंने प्रयोगों के आधार पर बताया था, जो बोर और व्हीलर थे उन्होंने। अब नेक्स्ट क्या है कि जब इसके आकृति डंबल के आकार की हो गई तो अब क्या होगा कि इसमें जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन थे, मैंने आपको बताया था कि नाभिक के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, और जो आपका दो बल थे इसमें, एक नाभिकीय बल था और एक कूलाम बल था। अब नाभिकीय बल तो क्या होता है, मैंने कहा था कि अगर थोड़ी बहुत ही दूरी अपनी चेंज कर दें ना, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के बीच बढ़ा दें दूरी, तो ये वाले बल बहुत ही कम हो जाते हैं, लगभग नगण्य हो जाते हैं ये वाले जो बल हो जाते हैं नाभिकीय बल, क्योंकि दूरी के साथ ये क्या होते हैं, दूरी पर बहुत ही ज़्यादा निर्भर करते हैं ये। अगर थोड़ी बहुत भी दूरी आपने चेंज कर दी तो इसका बहुत ज़्यादा मान चेंज हो जाएगा। तो क्या होगा कि नाभिकीय, अब देखो पहले तो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन इतने इसी बॉल में बंधे हुए थे, अब न्यूट्रॉन और प्रोटॉन एक दूसरे से दूर हो गए, तो अब प्रोटॉन भी क्या हो गए, एक दूसरे से दूर हो गए, न्यूट्रॉन प्रोटॉन सारे एक दूसरे से थोड़े थोड़े दूर हो गए। तो दूर होने के कारण क्या होता है कि इनके बीच जो कुलाम बल होता है वो तो रहता है प्रभावी, लेकिन जो आपका नाभिकीय बल होता है वो इतना प्रभावी नहीं रहता है। तो नाभिकीय बल प्रभावी ना रहने के कारण कुलाम प्रतिकर्षण बल ज़्यादा लगने लग जाता है और प्रोटॉन इनको क्या करने लग जाते हैं, प्रोटॉनों पर प्रतिकर्षण बल लगने के कारण ये नाभिक को बाहर धकेलना स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, तो धकेलने के कारण इनकी आकृति डंबलाकार हो जाती है और धीरे धीरे जब ये प्रतिकर्षण बल बहुत ज़्यादा होता है, हो जाता है तो ये नाभिक क्या हो जाता है, दो पार्ट्स में टूट जाता है, डिवाइड हो जाता है। ठीक है ना, तो चौथे स्टेप में वही चीज़ जो आपको अभी बताई है कि इस डंबलाकार आकृति में नाभिकीय आकर्षण बल इतना प्रभावी नहीं रहता, वह कुलाम प्रतिकर्षण बल के कारण ये दो भागों में क्या होता है, टूट जाता है। तो इससे क्या हो जाएगा, नाभिक विखंडित विखंडित हो जाएगा, मतलब दो अलग अलग पार्ट में टूट जाएगा। तो इसको अपने बोल देते हैं नाभिक का दो मध्यवर्ती नाभिकों में टूटना। ठीक है, फिर लास्ट जो पॉइंट आता है वो देखो क्या आता है इसमें कि इस विखंडन से जो प्राप्त ऊर्जा, मतलब जो अभी अपने विखंडन ऊर्जा निकाली थी वो क्या होती है, उस ऊर्जा का कुछ भाग तो ऊष्मा के रूप में और कुछ भाग क्या होता है, विखंडन उत्पादों और न्यूट्रॉनों की गतिज ऊर्जा के रूप में प्रकट होता है। मतलब कि जो नाभिकीय विखंडन में अपने को विखंडन ऊर्जा मिलती है वो ऊर्जा कहाँ चली जाती है कि उसकी जो ऊर्जा होती है वो कुछ तो क्या होती है, इनको गति प्रदान करती है, मतलब इनकी गतिज ऊर्जा बन जाती है। ठीक है ना, जो टूटे हुए नाभिक हैं ये क्या करते हैं, गति करते हैं, तो कुछ ऊर्जा तो इनकी गतिज ऊर्जा बन जाएगी, कुछ ऊर्जा कहाँ चली जाएगी, जो तीन न्यूट्रॉन इसमें से निकले थे उनकी गतिज ऊर्जा में चली जाएगी, और बाकी जो बची ऊर्जा वो किसके रूप में निकलती है, ऊष्मा के रूप में निकलती है। तभी क्या होता है कि परमाणु बम जब फटता है तो उसमें गर्मी बहुत ज़्यादा उत्पन्न होती है, तो वो ऊर्जा विखंडन के फलस्वरूप ऊष्मा ऊर्जा उत्पन्न होगी है उसमें। ठीक है ना, तो इसकी गतिज ऊर्जा के रूप में प्रकट होती है। और लास्ट इसमें आता है कि वह न्यूनतम ऊर्जा जिससे किसी नाभिक का विखंडन संभव हो पाता है उसे क्रांतिक ऊर्जा कहते हैं। कि आपको कोई न्यूट्रॉन है जो मंद गति का न्यूट्रॉन, उसकी मिनिमम ऊर्जा होनी चाहिए जिससे ये क्या करे कि किसी नाभिक के से जब ये टकराए तो वो उसको क्या कर दे, विखंडित कर दे। तो इस न्यूट्रॉन की जो मिनिमम ऊर्जा होगी, कम से कम ऊर्जा जिससे ये क्या करे किसी नाभिक को तोड़ सके या विखंडित कर सके, उसको अपने बोल देते हैं इसकी क्रांतिक ऊर्जा। ठीक है, तो ये आपके आज का टॉपिक था, उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। ये इसके पाँच पॉइंट हैं, पांचों के मैंने आपको क्या कर दिए, डायग्राम बना दिए और पांचों का एक्सप्लेनेशन दे दिया आपको। ये पांच पॉइंट याद रखनी है। ठीक है, सिंपल ये पांच पॉइंट की पहले क्या करना है, मंद न्यूट्रॉन आता है और ये इसकी शेप बिगाड़ देता है, शेप बिगाड़ने के बाद डंबल की आकृति और उसके बाद दो भागों में ये टूट जाता है। और लास्ट में अपने को दो अलग अलग नाभिक मिलते हैं, उसको उत्पाद नाभिक बोल देते हैं। और ये लिखा हुआ है नीचे विखंडन उत्पाद की गति, मतलब गतिज ऊर्जा करते, गतिज ऊर्जा इसमें होती है, मतलब ये गति करते हैं विखंडित होने के बाद। लास्ट में क्रांतिक ऊर्जा पड़ा तो वो है विखंडन में, विखंडन के लिए जो आवश्यक मिनिमम ऊर्जा उसको अपने क्रांतिक ऊर्जा कह देते हैं, ठीक है। तो ये आपका टॉपिक था आज के दो टॉपिक, नाभिकीय विखंडन स्टार्ट किया आपने, काफ़ी अच्छा टॉपिक है, इसको आप याद करते चलो। ये वाला चैप्टर आपका थ्योरेटिकल है, इसके बाद अपने सेकंड चैप्टर स्टार्ट करेंगे जो कि उसमें डेरिवेशन आ जाएंगे, ठीक है ना। बस एक या दो दिन का ये टॉपिक रह गया, फिर अपने नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Thank you, have a nice day.